हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ लौकी की बिल्कुल नए तरह की सब्ज़ी जो आपने कभी ट्राई नहीं की होगी। गारंटी है, अगर दो रोटी खाते होंगे ना, चार रोटियाँ खा जाएँगे, पता भी नहीं चलेगा कि कब चार रोटियाँ खा गए। और इतनी लाजवाब बनती है कि बच्चे तो मांग मांग कर खाएँगे, जो कि बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं लौकी को खाना। तो आइए देख लेते हैं इस मज़ेदार लौकी की सब्ज़ी को मैंने कैसे बनाया है। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने आधा किलो लौकी ले ली है और ये बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा मोटी लौकी नहीं है, क्योंकि बहुत मोटी होती है ना तो उसमें बीज होते हैं और बहुत पतली होती है तो सूखी होती है। तो हमेशा कच्ची इस तरीके से मीडियम लौकी लें तो वो कच्ची निकलती है। तो यहाँ पे मैंने इसे छील लिया है, इसे मैं वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद बताती हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने इसे वॉश कर लिया है, थोड़ा सा छिलका ये साइड में रह गया है तो इसे भी मैं निकाल देती हूँ। और जो साइड का पार्ट है ना वो हमें निकालना है। तो यहाँ पे मैंने साइड का पार्ट थोड़ा सा निकाल दिया है, जो डंडी वाला पार्ट है वो भी निकाल दिया है। अब मैं इसे क्या करना है बताती हूँ। इस तरह से गोल गोल पतले पतले पीसेस आपको कट करने हैं, बहुत मोटे पीसेस कट मत करिएगा, जैसे मैं काट रही हूँ ना ऐसे ही आपको काटने हैं। तो पूरा जो लौकी है ना इसको हम इस तरह से काट लेंगे गोल गोल पीसेस में। तो जिन लोगों ने भी इस तरह से लौकी को बना के खाया है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके जो एक एक लाइक होता है मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की वीडियोस बनाने के लिए। तो यहाँ पे अब इसे मैरिनेट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक टीस्पून देगी मिर्च डाली है, साथ ही हाफ टी स्पून में यहाँ पे नमक डाल रही हूँ और यहाँ पे हाफ टी स्पून के करीब मैं हल्दी पाउडर इसमें ऐड करूँगी। तो यहाँ पे हाफ टी स्पून मैंने हल्दी ऐड कर दिया। अब इसे इस तरह से अच्छे से कोट कर लेंगे जो हमने मसाले डाले हैं उससे। तो एक एक पीसेस को मैं अच्छे से कोट कर रही हूँ, क्योंकि ये जो मसाले हैं ना वो हमें हर पीस में लगाने हैं, इसे अच्छे से मैरिनेट करना है। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसे कोट करने के बाद रेस्ट पे रखूँगी दस मिनट के लिए। तो देख रहे हैं किस तरह से मैं एक एक पीस को ले लेकर अच्छे से कोट कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको भी करना है, कोई पीस रह ना जाए। अब इसे मैं कवर करके दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। दस मिनट बाद क्या होगा, नमक की वजह से जो लौकी है वो थोड़ा पानी छोड़ देती है। अब इसके अंदर मैं दो टेबल स्पून डाल रही हूँ बेसन। बेसन क्या करेगा, इसका जो पूरा पानी है वो अब्जॉर्ब कर लेगा। तो मैंने इसीलिए दस मिनट के लिए छोड़ा था ताकि ये पानी को छोड़ दे और जो पानी है वो हम बेसन डाल के उसका जो पानी है वो सारा अब्जॉर्ब कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने बेसन से भी इसे अच्छे से कोट कर दिया है।
तो जितने भी पीस हैं, जैसे पहले हमने कोट किया था, सेम उसी तरीके से हमें कोट कर लेने हैं बेसन से भी। तो अब जो ये जो हमारे लौकी के पीसेस हैं वो ड्राई हो गए हैं, पहले बीच में पानी आ गया था इसके अंदर, बट अभी ये ड्राई हो चुके हैं। तो ये हमारा मैरिनेशन तैयार हो गया है, इसे भी मैं ढक के रख देती हूँ। इसके बाद बताती हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी है जिसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी तेल यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। तेल को अच्छे से धुएंदार गर्म होने देंगे। अब ये जो लौकी के पीस हैं ना वो बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं। इसके अंदर मैं एक एक पीस इस तरह से करके डाल दूँगी। एक बार में पूरी कढ़ाई को भरना नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करेंगे। पूरा एक साथ मत भरिएगा, नहीं तो फिर वो अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। तो यहाँ पे मैं इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करने वाली हूँ। तो थोड़े से मैंने पीसेस डाल दिए हैं और जब ये एक साइड से थोड़े से क्रिस्पी हो जाए इसे हम पलट देंगे। तो दोनों साइड से इसे पलट पलट के आपको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो यहाँ पे ये देखिए काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, पीसेस हमारे काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं। तो इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये फर्स्ट बैच निकाल लिया है। सेम इसी तरीके से मैं सेकंड बैच भी फ्राई कर लूँगी। और यहाँ पे तीन बार में मैं टोटल इसे फ्राई करने वाली हूँ, क्योंकि एक बार मैं करूँगी ना तो नहीं अच्छे से होगा, इसलिए मैंने तीन बार में इसे अच्छे से फ्राई किया है। तो यहाँ पे सारे जो हमारे लौकी के पीसेस हैं वो फ्राई हो चुके हैं। देख रहे हैं कितना बढ़िया कलर आ गया। इसे आप पकौड़े की तरह खाएंगे ना तो भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं, बट हम इसके पकौड़े नहीं बना रहे हैं आज। तो बचे हुए तेल में मैंने यहाँ पे दो प्याज को एकदम बारीक बारीक चॉप किया था, ये ऐड कर दी है। तो आपको यहाँ पे पीस के नहीं डालनी है प्याज, बारीक चॉप करके ही डालनी है। जितना बारीक आप काट सके, अगर चॉपर नहीं है तो चाकू से बारीक काट के डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हल्का सा मैं नमक डाल रही हूँ ताकि जो प्याज है वो जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाए। प्याज को हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। साथ ही मैं यहाँ थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ, क्योंकि जब भी मैं कोई सब्जी बनाती हूँ तो हींग ज़रूर डालती हूँ, उससे डाइजेशन अच्छा होता है। तो यहाँ पे प्याज को भी मैं फ्राई करती जा रही हूँ और इसके साथ ही मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून डालूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट, जो कि मेरा घर का बना हुआ है। और ये पेस्ट भी इसी के साथ ही भुन जाएगा। तो हाई फ्लेम पे मैं इसे भून रही हूँ, तीन से चार मिनट लगते हैं प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो प्याज का कलर यहाँ पे चेंज हो गया है, काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसके अंदर मैंने यहाँ पे दो टमाटर को बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, उसे मिक्सी में पीस लिया था, उसकी प्यूरी तैयार कर ली थी, वो ऐड कर दिया है। तो हमें टमाटर को भी अच्छे से पका लेना है। अब इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे तो हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर रही हूँ, एक टीस्पून देगी मिर्च। आप इसकी जगह लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, देगी मिर्च से थोड़ा कलर अच्छा आता है इसलिए मैंने देगी मिर्च ऐड किया। एक टीस्पून यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है। तो गरम मसाला मैं भी ऐड नहीं करूँगी, गरम मसाला हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ इतने ही मसाले मैंने ऐड किए हैं।
नमक ऑलरेडी मैंने पहले ही ऐड कर दिया था। अब इन मसालों को हमें अच्छे से भूनना जब तक कि तेल ना नज़र आने लगे। तो यहाँ पे तेल जब अच्छे से नज़र आने लग गया था तब मैंने यहाँ पे आधा कप दही डाला है अच्छे से फेंट कर, और फिर से इस मसाले को हम भूनेंगे जब तक कि तेल ना नज़र आने लगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर से तेल नज़र आने लगा है, इसका मतलब जो मसाला है वो बहुत अच्छे से पक चुका है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस सब्ज़ी को बनाने में, पर बहुत टेस्टी बनती है। तो अब मैं इसके अंदर ये लौकी के पीसेस ऐड कर रही हूँ। और जो लौकी है ना, फ्राई करते करते ही गल जाती है, तो इसलिए इसे ज़्यादा देर नहीं लगती है पकने में। यहाँ पे मैंने एक प्याज ले ली थी जिसके स्लाइस कर लिए थे इस तरह से, जैसे आप देख रहे हैं ना, इस तरीके से प्याज को चार टुकड़ों में किया और उसके मैंने एक एक छिलके निकाल लिए, अलग-अलग कर लिए, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए। बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे अब मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा पानी का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, जितनी थिकनेस आपको रखनी है उसके हिसाब से रख सकते हैं। वैसे ये सब्ज़ी गाढ़ी ही बनती है तो मैं ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो आधा सा पौन गिलास मैंने पानी इसके अंदर डाला है। इसे ढक के कवर कर लेंगे। पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लौकी बहुत अच्छे से पक चुकी है, तेल रिलीज़ होना शुरू हो गया है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है, सारी चीज़ें पक गई हैं। मैंने इसे दस मिनट के लिए ढक के पकाया था। तो सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी है। अब लास्ट में मैं इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। लास्ट में गरम मसाला ऐड करने से इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और ऊपर से हरा धनिया ऐड कर देंगे, खुशबू भी बनी रहती है लास्ट में जब हम गरम मसाला ऐड करते हैं। बस इसे एक मिनट के लिए मैं पका के और गैस को बंद कर दूंगी और इसे ढक के छोड़ दूंगी और उसके बाद हम इसे सर्व कर लेंगे। तो ये बहुत ही लाजवाब हमारी बिल्कुल नए तरह की लौकी की सब्जी रेडी है खाने के लिए। एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।